Hello friends, आज की क्लास में हम कुछ इंटरेस्टिंग और करने वाले हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं comparison between lime and cement. बहुत से बच्चों की कंफ्यूजन रहती है कि lime और cement में कंपैरिजन क्या है। बहुत से बच्चों की ये भी क्वेश्चन होते हैं कि जब हमारे पास lime था बाइंडिंग मटेरियल तो हमने cement का डिस्कवरी क्यों की, cement की खोज क्यों की। तो इन सभी सवालों के जवाब हम देंगे इस क्लास के अंदर। और आप ये भी जानेंगे कि lime और cement के बीच में क्या डिफरेंस है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। हमने एक तरीका लिया है lime और cement को कंपैरिजन करने का, comparison between lime and cement. तो फर्स्ट हमने पॉइंट ऑफ कंपैरिजन, यानी कि हमने वो पॉइंट चुन लिए हैं जिनसे हम कंपैरिजन करेंगे lime के अंदर और cement के अंदर। Cement और lime के अंदर ये जो हमने पॉइंट सिलेक्ट करे हैं दोनों में आएंगे, जैसे कि slaking, setting, colour, strength, suitability. Okay, next हमारा जो है, हमने एक पोर्शन लिया cement का और एक पोर्शन बनाया lime का। तो आइए हम जो हमने पॉइंट ऑफ कंपैरिजन लिए हुए हैं उनके आधार पे lime को कंपेयर करते हैं cement से। फर्स्ट है स्लेकिंग। स्लेकिंग तो स्लेकिंग के बारे में पढ़ते हैं। It does not slake when wetted with water, यानी कि हम पढ़ रहे किसके हैं, हम cement के बारे में पढ़ रहे हैं। हमारे पास पॉइंट ऑफ कंपैरिजन क्या है, स्लेकिंग। तो इसमें यह लिखा हुआ है कि it does not slake wet with the water, यानी कि cement के अंदर जब आप वाटर को मिलाते हो तो वो स्लेक नहीं होती है। तो होती क्या है, cement ऑफ हाइड्रेशन, या फिर हम बोल सकते हैं हाइड्रेशन ऑफ cement. तो स्लेकिंग नहीं होती। Lime के अंदर it slake when wetted with water, यानी कि जब lime के अंदर पानी मिलाते हैं तो lime क्या होती है, स्लेक होती है। और जब हम cement के अंदर वाटर मिलाते हैं तो वो स्लेक नहीं होती है। अच्छा, lime के अंदर हमने वाटर मिलाया तो स्लेकिंग हुई। स्लेकिंग का मतलब क्या हुआ कि उसके अंदर रिएक्शन हो रही है। किसके अंदर रिएक्शन हो रही है, lime एंड वाटर के बीच में। Lime और वाटर के बीच में रिएक्शन हो रही है, उसी को हम कहते हैं स्लेकिंग ऑफ lime. और अगर हम बात करें cement में, Cement में हमने वाटर मिलाया तो वाटर मिलाने पर स्लेकिंग तो नहीं हो रही है, तो हो क्या रहा है? वो हो रहा है हाइड्रेशन ऑफ cement. तो हमें बस इतना ही याद रखना है, अगर स्लेकिंग वर्ड आ जाता है तो वो स्लेकिंग वर्ड इस्तेमाल हो रहा है lime के अंदर, ना कि इस्तेमाल होगा cement के अंदर। Next comparison of point, setting. Setting क्या है? सेटिंग के बारे में पढ़ते हैं, cement की सेटिंग के बारे में। It set rapidly when mix with water, यानी कि जब हम cement के साथ वाटर मिलाते हैं तो ये रैपिडली यानी कि स्पीडली मिक्स होती है। हमने क्या लिया, एक तरफ cement लिया और वाटर डाला उसके अंदर, तो रैपिडली सेट होने लग जाएगी। अगर हम lime के अंदर बात करें तो it set slowly when mix with water. जो lime है वो as comparison to cement slow set होगी। Okay, next comparison of point, colour. Colour के बारे में देखते हैं कि कलर क्या है cement का और lime का। तो it is greenish grey in the colour. जो हमारा cement होता है उसका कैसा कलर होता है? ग्रेनिश ग्रे कलर होता है। अगर हम बात करें lime के अंदर तो lime का कैसा कलर होता है? व्हाइट या फिर greyish in colour. Okay, lime का कलर भी आ गया हमारे पास, cement का भी आ गया, हमने कंपैरिजन इसमें भी देख लिया। अब कंपैरिजन करते हैं स्ट्रेंथ में। अच्छा, एक बात मैं बताना चाहूंगा आपको, जो आपको देख रहे हो lime के अंदर जो व्हाइट कलर आया वो क्यों आया, आपको सिंपली पता होना चाहिए कि जो lime है वो कहाँ से बनता है। वो जब हम कैल्सिनिंग करते हैं किसकी, लाइम स्टोन की, ठीक है, लाइम स्टोन की जब हम कैल्सिनिंग करते हैं तो हमें क्या मिलता है, lime मिलता है। तो यानी कि लाइम स्टोन किस तरीका का है, यानी कि व्हाइट कलर का हमारे पास लाइम स्टोन है। उसकी वजह से क्या हो रहा है, उसको कैल्सिनिंग कर रहे हैं तो हमें किस फॉर्म में मिल रहा है, व्हाइट कलर में मिल रहा है, ठीक है, और पाउडर फॉर्म में मिल रहा है। जब उसको क्या करते हैं, क्रश करते हैं और कैल्सिनिंग करते हैं। ओके, और अगर हम बात करें हमारे cement की, तो ये हमें ग्रीनिश ग्रे कलर में मिल रहा है। तो इसके अंदर हम दो रॉ मटेरियल यूज करते हैं, कैलकेरियस, आर्जिलियस। ठीक है, कैलकेरियस क्या होता है? कैलकेरियस होता है क्ले या फिर एलुमिना। ठीक है, कैलकेरियस होता है, नहीं सॉरी, कैलकेरियस होता है lime या फिर चौक, और जो आर्जिलियस होता है वो होता है एलुमिना और क्ले। यानी कि आर्जिलियस और कैलकेरियस इन दोनों को जब मिलाया जाता है, इन दो मटेरियल को, तो उससे क्या बनता है, cement बनता है। तो आप याद रखना, calcareous material and argillous material. Calcareous material क्या कंटेन करता है? कैलकेरियस मटेरियल कंटेन करता है lime और चौक। और जो हमारा एल्यूमिनियम है वो एलुमिना आर्जिलियस है जो वो करता है एलुमिना और क्ले। तो आपको इस बात पे ध्यान देना है। उसके बाद हम बात करते हैं स्ट्रेंथ की। तो स्ट्रेंथ में क्या है, artificially cement is having more strength, यानी कि जो हमारा cement है, आर्टिफिशियली cement जो हमने बनाया है, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो मोर देन होगी किससे, lime से। अगर हम बात करें lime में तो it having less strength, इसके पास लेस स्ट्रेंथ होती है एज कंपेयर टू cement. तो ये फर्क है यहाँ पे कि हमने क्यों चुना cement को। Cement की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है lime से, इसलिए हमने cement को चुना। ये आपका आंसर था जब आप पूछते हैं कि जब हमारे पास lime था बाइंडिंग मटेरियल तो क्यों हमने यूज करा, क्यों हमने इन्वेंट करा cement को। तो यही एक कारण है कि जो cement है उसके पास हाई स्ट्रेंथ है as compare to lime. Next topic है सुटेबिलिटी। जो सुटेबिलिटी की बात करें हम तो ये जो है दोनों के अंदर सेम है, यानी कि important and heavy engineering structure में cement के अंदर भी, और अगर हम बात करें lime में भी हैवी इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर में या फिर इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर में lime का यूज करेंगे तो सुटेबिलिटी बनी रहेगी, और cement का भी हम यूज करेंगे हैवी स्ट्रक्चर में तो सुटेबिलिटी बनी रहेगी। तो ये हमारा क्या था, ये कंपैरिजन था किसके बीच में, lime के बीच में और cement के बीच में। तो आज हमें पता चल गया है कि lime और cement के बीच में क्या कंपैरिजन है। अब हम इजीली इसको किसी को भी बता सकते हैं। Thanks for watching this video and don't forget like, share and subscribe.